नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, केंद्र सरकार एक योजना लेकर आई जिसमें स्मार्ट मीटर्स को इंस्टॉल करने की बात हुई पूरे देश भर में। अब ये जो योजना है ये कितनी खास है, कितनी स्मार्ट है, ये तो हम जानेंगे ही आज के सेशन में। साथ में ये भी जानेंगे कि kerala ने क्यों इसे ऑप्ट आउट करना डिसाइड किया, कि kerala ने मना कर दिया कि हम इसको इंस्टॉल नहीं करेंगे and they have come up with their own plans, right. यहाँ पर उन्होंने कुछ इसकी इनएडिक्वेसीज के बारे में भी बात की है। क्या इनएडिक्वेसीज हैं, क्या इसमें प्रॉब्लम है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं विद द न्यूज़। सो kerala ने डिसीजन लिया है कि वो ऑप्ट अडॉप्ट करेंगे different plan of installing smart electricity meters, जिसकी वजह से जो central govt. का इनिशिएटिव था कि वो स्मार्ट मीटर्स को इंस्टॉल करेंगे सभी घरों में देश भर में बाय 2025 मार्च, वो डिसरप्ट हो गया है, नहीं हो पाएगा बिकॉज एक राज्य पूरी तरह से बाहर निकल गया इससे ना। इस इनिशिएटिव का जो उम्मीद थी या एम था बेसिकली वो था कि वो रिप्लेस करेंगे 250 मिलियन कन्वेंशनल मीटर्स को स्मार्ट मीटर्स से। फिलहाल ये डिसरप्ट हो गया है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे जो स्टेट्स हैं इंडिया में ऑलरेडी वो रश कर रहे हैं to install smart meters on electricity connections. ठीक है, अब यहाँ पे आइडिया क्या है? आइडिया ये है कि जो टेक्नोलॉजी है ये फिक्स कर देगी जो प्रॉब्लम्स हैं इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में भारत में। जो सबसे मेजर प्रॉब्लम है वो है बिजली चोरी की। इस तरह की और भी समस्याएं हैं, उन सबको कई बार यू नो टैम्परिंग हो जाती है, कई बार गलत रीडिंग्स की वजह से बिल ऊपर नीचे आता है। ऐसी समस्याओं को लगता है कि टेक्नोलॉजी रिजॉल्व कर देगी, ये इसके पीछे का आइडिया है। लेकिन यहाँ पे कुछ एक्सपर्ट्स डाउट करते हैं इसको, उनको लगता है कि स्मार्ट मीटर कोई मैजिक बुलेट नहीं है जो सारी समस्याओं को फिक्स कर देगी। यहाँ kerala ने रिसेंटली डिसाइड किया है कि वो ज्वाइन नहीं करेंगे smart meter plan को, और ये डिसीजन जो है ये लिया गया है क्योंकि कुछ लोगों का ये मानना है कि जो मीटर्स हैं, जो स्मार्ट मीटर्स होंगे, ये जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको बहुत ज़्यादा कंट्रोल दे देंगे ओवर द इलेक्ट्रिसिटी। क्या इसके पीछे रीजंस हैं, क्या स्मार्ट मीटर्स होते हैं, कैसे वो काम करेंगे, क्या इसमें गवर्नमेंट की इंटेंशन है और क्या इसकी समस्याएं हैं, उन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। ये मेरा Telegram Channel है जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं for all my class update schedules and PDFs. Unacademy offline batches 29 मार्च से शुरू हो चुके हैं। ये बैचेस शुरू हो गए हैं दिल्ली के Mukherjee Nagar और करोलबाग सेंटर्स में, साथ ही यूपी में प्रयागराज में। इन कोर्सेज को जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी डाउट या कंफ्यूजन के लिए डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स गिवन है विद द एड्रेसेस, आप सेंटर विजिट कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं कि ना केवल आपको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा यूपीएससी के लिए, मतलब तैयारी कराई जाएगी, बल्कि आपको कुछ और भी एडिशनल बेनिफिट्स मिलेंगे, जैसे one on one mentorship, educator doubt solving session etcetera. साथ ही हमें लेकर आए हैं आपके लिए एक करंट अफेयर कैप्सूल कोर्स 2024 प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए। ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मॉड्यूल में कोर्स होगा, जहां पर हमारे top educators like Anirudh sir and Chandramouli sir आपको current affairs कराने वाले हैं of last one year, which is relevant for your prelims 2024। इस कोर्स का ड्यूरेशन 60 आवर्स का होगा, जहां पर 24 से 25 लेक्चर्स आपको मिलेंगे। कोई भी जानकारी के लिए आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं, इंक्वायरी ड्रॉप कर सकते हैं। हमारी टीम आपसे कनेक्ट करेगी और रिजॉल्व करेगी आपके सभी इश्यूज को, या फिर आप सेंटर विजिट भी कर सकते हैं, which is at Tiwari house, Pusa road, opposite the BLK hospital, Delhi.
चलिए स्मार्ट मीटर क्या है जान लेते हैं। तो smart meters basically it is going to be use for recording the consumption of electricity, कि ना केवल ये आपने कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करी है ये रिकॉर्ड करेगा, बल्कि ये मेजर करेगा वोल्टेज लेवल्स को भी। स्मार्ट मीटर टेक्नोलॉजी, राइट, जहाँ ट्रेडिशनल मीटर्स जो हैं वो केवल पावर पावर कंजम्पशन को मेजर करते हैं किसी भी घर की या बिजनेस की, smart meters as the name suggest ये ना केवल इसको यू नो रिकॉर्ड करेंगे बल्कि इस इंफॉर्मेशन को शेयर भी करेंगे एवरी फिफ्टीन मिनट्स और hourly to the utility provider. Utility provider जो भी जिस भी कंपनी से बिजली आ रही है, it can be Reliance Power, it can be NTPC, कहीं से भी, ठीक है, उनको भी इंफॉर्मेशन जाएगी। नाउ क्योंकि इंटरनेट से कनेक्टेड होंगे तो स्मार्ट मीटर्स कम्युनिकेट करेंगे इन्फॉर्मेशन को कंज्यूमर्स को भी, यानी हमें भी पता होगा हमारी डेटा यूसेज के मतलब कितना यूसेज है बिजली का हमारे घर में, हम तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचेगी और यूटिलिटी प्रोवाइडर तक भी पहुंचेगी for monitoring purposes and accurate billing, ताकि सही बिलिंग हो, बिलिंग में कोई दिक्कत ना हो, रीडिंग सही हो। साथ में अब चलिए बात कर लेते हैं स्मार्ट मीटर नेशनल प्रोग्राम की। ये इनिशिएटिव है सरकार का जहाँ पे वो चाहते हैं कि यूज़ किया जाए स्मार्ट मीटर्स को अक्रॉस दी कंट्री, मतलब पैन इंडिया चेंज कर दिया जाए जो कन्वेंशनल मीटर्स हैं उनको। एम क्या है एस एम एन पी का कि इम्प्रूव किया जाए बिलिंग और कलेक्शन एफिशिएंसीज को ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो भी भारत में ऑपरेट कर रही हैं, जो समस्या है बेसिकली उसको रिजॉल्व करने के लिए, ठीक है, कि बिलिंग सही होनी चाहिए, कलेक्शन एफिशिएंसीज होनी चाहिए, ठीक है। इसका उद्देश्य है कि वो रिप्लेस करे पच्चीस crore conventional meters with smart meters in India. अब स्कीम है ये किसके द्वारा इंप्लीमेंट की जा रही है? It is implemented by Energy Efficiency Services Limited, E E S L. तो ये तो हो गया about smart meter national programme. Now intention क्या है इसके द्वारा सरकार की? भाई इंटेंशन ये है कि देखो वैसे भी जो स्मार्ट मीटर्स हैं उनको वाइडली इंप्लीमेंट किया जा रहा है by power companies world wide, पूरी दुनिया भर में इनका इस्तेमाल किया जा रहा है। Primarily to enhance the efficiency of time of day electricity billing. क्यों? बिकॉज नाउ जो time of day electricity pricing है उसको एनहांस करने के लिए जिसमें स्मार्ट मीटर्स की आवश्यकता होती है। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि time of day electricity electricity pricing क्या है? सो टीओडी प्राइसिंग में बेसिकली इन्वॉल्व होते हैं इलेक्ट्रिसिटी रेट्स जो वेरी करते हैं, मतलब वो डिफरेंट इलेक्ट्रिसिटी रेट्स होते हैं for peak hours and non peak hours. Let's say सुबह के समय या फिर इवनिंग के टाइम पे जो पीक आवर्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रिसिटी रेट्स डिफरेंट होंगे। आपने जितनी बिजली कंज्यूम की होगी उसके लिए आपको डिफरेंट रेट्स पर बिल पे करना होगा as compare to non peak hours. दिन के समय जब घर खाली होता है, जनरली लोग अपने काम पर जाते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, उस समय।
ठीक है, तो अलग अलग इलेक्ट्रिसिटी रेट्स को यहाँ पे इन्वॉल्व किया जाएगा, जो कि स्मार्ट मीटर्स ही कर सकता है, क्योंकि हर पंद्रह मिनट में वो कंजम्पशन के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है। ठीक है, नाउ यहाँ पर कुछ कंसर्न्स भी हैं दो इसको लेकर अबाउट दी विलिंगनेस और capacity of the government own distribution companies कि क्या वो डिस्कनेक्ट कर सकती हैं लीगल कनेक्शंस को भी इस सब के बीच में। ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है। यहाँ पर जो इशू है मेजरली, या फिर हम अजम्पशन या रियलिटी को अगर चेक करें यहाँ पर उसको देखें तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस भी हैं, जैसे reliable data transmission around the clock. क्या ये अश्योर किया जा सकता है कि रिलायबल डेटा ट्रांसमिशन होगा पूरे 24 के 24 घंटे ऑफ ऑल दी मीटर्स? मतलब इस तरह के इश्यूज हैं जिन पर क्वेश्चन मार्क है। उसके बाद uh, क्या there would be protection from tampering and bypassing by the consumers, tampering तो नहीं हो सकती इन मीटर्स की, इस तरह के कंसर्न्स भी हैं। इसके अलावा जो डिस्कॉम्स हैं उनकी ability to conduct energy audits, data monitor करना या फिर रेगुलेशंस को एनफोर्स करना, क्या वो इस इसको एफिशिएंटली कर पाएंगे? ठीक है, ये क्वेश्चन है। साथ में द यूटिलिटीज एबिलिटी, मतलब जहाँ से भी बिजली आपको पहुँच रही है कि क्या वो डिस्कनेक्ट कर सकते हैं अनऑथराइज कनेक्शंस को भारत में। और ये जो सारी चीज़ें हैं, मतलब ये सब होना चाहिए। अगर हम स्मार्ट मीटर्स की बात कर रहे हैं तो this should be something which should be done, लेकिन क्या ये हमेशा हो सकता है? ये कंडीशंस हमेशा ऐसी ही हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। देर आर सब सब चेक लिस्ट में चेक मार्क तो नहीं हो सकता ना। तो ये एक बेसिक कंडीशन है जिसकी वजह से जो स्मार्ट मीटर इनिशिएटिव्स हैं ये फेल हो जाते हैं, और यही एक कारण है जिसकी वजह से kerala भी इससे ऑप्ट आउट कर रहा है। मतलब ये सारी कमियां हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर। नाउ प्लेयर्स कौन कौन इन्वॉल्व हैं, तो यहाँ मैं आपको बता दूं, डिस्कॉम जो इन महाराष्ट्र में अगर हम उनकी बात करें तो उनको टेंडर अवार्ड कर दिए गए हैं for the installation of 17 million smart meters. और ये स्टेट गवर्नमेंट का जो प्लान था to install 23.6 million smart meters, उसका ही फेज़ वन के, के अंतर्गत 17 मिलियन मीटर्स का जो स्मार्ट मीटर्स का जो टेंडर है वो दिया गया है। इन मीटर्स को इंस्टॉल किया जाएगा over a period of 30 months और उसके बाद मेंटेन किया जाएगा फॉर द फॉलोइंग 90 मंथ्स। ये यहाँ पर किया जा रहा है महाराष्ट्र में। यहाँ अडानी ट्रांसमिशन जो है इसको मतलब ये estimated to have a third of all the smart meter tenders finalise nation wide today, led by Maharashtra. इसमें सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में है, बट एक तिहाई स्मार्ट मीटर्स का टेंडर किसको दिया गया है? अडानी ट्रांसमिशन को। यहाँ पे फ्रांस की एक ईडीएफ है, ये दूसरा प्लेयर है जो स्मार्ट मीटर्स डिप्लॉय करेंगे। 2018 में इस कंपनी ने टेंडर जीता था to install 50 lakh smart meters. और लास्ट ईयर ही रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो जियो प्लेटफॉर्म है उसने अनाउंस किया है कि वो पार्टनर करेंगे ईडीएफ के साथ in deploying 10 lakh smart meters in Bihar.
ठीक है, इसी के साथ साथ जय Jaipur based Genus power infrastructures भी ने भी कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पर जीत लिए हैं, उनको कॉन्ट्रैक्ट्स मिल गए हैं for smart meters through its wholly owned subsidiary. तो ये सारे प्लेयर्स हैं जो स्मार्ट मीटर्स लगाने में कंट्रीब्यूट करेंगे, काम करेंगे, जिनको अलग अलग जगह पर टेंडर्स दिए जा चुके हैं। अलग अलग जगहों से ये कंपनीज आई हैं। तो kerala ने फिलहाल इससे ऑप्ट आउट कर दिया है। कंडीशंस हमने देख ली हैं, क्या क्या रीजनिंग है इसकी। आपको क्या लगता है, क्या ये सक्सेसफुल होगा या फिर it is going to be a big flop? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 की स्ट्रैटेजी टू क्रैक जानने के लिए आपको देखना होगा हमारे पॉडकास्ट सीरीज़ को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी जाइए सीरीज़ देखिए, अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, आप 2024 का एग्जाम दे रहे हैं या फिर आप कुछ भी जानना चाहते हैं with respect to the UPSC you know civil services preparation, तो हमारे जो पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स हैं वो आपके सभी डाउट्स एंड कन्फ्यूजन को क्लियर यहाँ पर कर देंगे। That will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon, uh, bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.